Friends, good morning. Station and places में आप सभी लोगों का वेलकम करता हूं आपके अपने इस यूट्यूब के चैनल में। आज के इस वीडियो में आप लोगों के लिए सीतापुर बुढ़वल सेक्शन से संबंधित एक बड़ी खबर लेकर आया हूं। बिस्वा से सराय के बीच में डबलिंग कम रेल इलेक्ट्रिफिकेशन का जो काम चल रहा है, उसके लिए प्री एनआई और नॉन इंटरलॉकिंग का काम किया जाना है। तो उसके लिए मेगा ब्लॉक लिया गया है लगभग सात दिनों के करीब का। और 28 दिसंबर 2022 को बिस्वा से सराया के बीच में लगभग 14 किलोमीटर की दूरी है, इसका स्पीड ट्रायल कराया जाएगा। तो commissioner railway safety speed trial कराएंगे बिस्वा से सराय के बीच में। ये देख सकते हैं सीतापुर बुढ़वल सेक्शन है। हम जिस ट्रेन में बैठे हुए हैं वो जीरो पचास अट्ठासी नंबर की ट्रेन है। इसके अलावा एक ट्रेन को निरस्त किया गया है, बाकी कई ट्रेनों के मार्ग में परिवर्तन किया गया है। उन सभी ट्रेनों को बुढ़वल से बाराबंकी लखनऊ रोज़ा के रास्ते गुजारा जाएगा। हम आप लोगों को तारीख भी बता देंगे, ट्रेन नंबर भी बता देंगे और रूट हमने आपको बता ही दिया कि किस रास्ते से जाएगी। तो एकमात्र ट्रेन जो निरस्त रहेगी वो सीतापुर बालामऊ पैसेंजर ट्रेन निरस्त रहेगी, जो जीरो तैंतालीस तिरपन ऑब्लिक चौवन नंबर की है। बीस बारह दो हज़ार बाईस से अट्ठाईस बारह दो हज़ार बाईस तक। पंद्रह पाँच सौ इकतीस सहरसा से अमृतसर, ये पच्चीस बारह दो हज़ार बाईस को अपने परिवर्तित मार्ग से चलेगी, जिसके बारे में हमने शुरुआत में बताया। चौदह ज़ीरो दस आनंद विहार से बापू धाम मोतिहारी के बीच में चलने वाली ये ट्रेन चौबीस बारह दो हज़ार बाईस और छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस को परिवर्तित मार्ग से चलेगी। पंद्रह दो हज़ार ग्यारह, चौबीस और छब्बीस दिसंबर 2022 को परिवर्तित मार्ग से चलेगी। पंद्रह दो हज़ार बारह, सॉरी, पंद्रह दो सौ बारह अमृतसर दरभंगा जननायक चौबीस बारह दो हज़ार बाईस, छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस को परिवर्तित मार्ग से चलेगी। चौदह हज़ार नौ बापूधाम मोतिहारी से आनंद विहार टर्मिनल पच्चीस बारह दो हज़ार बाईस को अपने परिवर्तित मार्ग से चलेगी। पंद्रह छः सौ पचपन कामाख्या से कटरा के बीच में चलने वाली ये ट्रेन पच्चीस बारह दो हज़ार बाईस को परिवर्तित मार्ग से चलेगी। अंत में पंद्रह पाँच सौ बत्तीस नंबर की जो ट्रेन है वो छब्बीस बारह दो हज़ार बाईस को अपने निर्धारित मार्ग के अनुसार दूसरे मार्ग से चला करेगी। तो ये थी पूरी जानकारी, हमने आप लोगों को बता दिया। एक ट्रेन निरस्त है, बाकी जो ट्रेनें हैं वो परिवर्तित मार्ग से चलेगी। तो इसकी कटिंग भी मैंने इस वीडियो के अंत में लगा दी है, आप लोग वीडियो को चाहो तो रोक कर पढ़ सकते हो। तो 28 दिसंबर 2022 को बिस्वा से सराय के बीच में 14 किलोमीटर की जो दूरी है उसका स्पीड ट्रायल किया जाएगा। कमिश्नर रेलवे सेफ्टी उसका स्पीड ट्रायल करेंगे। तो एक बड़ी खबर थी आप लोगों के लिए। तो इस तरह से सीतापुर से सराय के बीच में लगभग 48 किलोमीटर की दूरी है, ये सेक्शन ओपन हो जाएगा। बाकी बचा जो आपका सेक्शन है 50 किलोमीटर का, वो आगे इसी तरह से खुलता रहेगा। तो लगभग 50 परसेंट मार्ग खुल गया है, एक तरह से आप मान सकते हैं। तो 29 दिसंबर 2022 से काफ़ी राहत मिलेगी, ट्रेनों को क्रॉस नहीं कराना पड़ेगा। ये थी एक छोटी सी जानकारी सीतापुर बुढ़वल सेक्शन से संबंधित, जो लखनऊ जंक्शन मंडल के अंतर्गत आती है। तो एनईआर में एक और जो 12 किलोमीटर का सेक्शन है डबलिंग का, उसे खोल दिया जाएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ख्याल रखिएगा। जय हिंद।